विश्वेस तरिये Global Indian Organization के तद्वधान में शुकरवार को एक पत्रकार वारता का आईजिन किया गया पत्रकार वारता के दौरान Organization के पददिकार्यों ने आगर चैप्टर का अधिस्ठापन समहरो आईजित किया पिल्स होम स्टेई में आईजित कालकरम के दौरान विविन देशों के भारती अमूल एवं विदेशी पती निधी मौदूत रहे अगे बड़े और ये एक नॉन पॉलिटिकल और्गनाईजेशन है नॉन रिलिजियस और्गनाईजेशन है नॉन प्रॉफिटेबल और्गनाईजेशन है इस और्गनाईजेशन का मात्र मकसद मानव की सेवा करना है और जो भी नीटफुल लोग है जैसा कि अभी हमारे ambassador जी ने बताया कि जहां जहां भी जरूरत पड़ेगी चाहें वो महीला के पावर की बात हो, बाल सेवा की बात हो, या यूथ टैलेंट की बात हो, यह हर तरीके से हम उनकी मदद आर्थिक रूप से, एजुकेशन रूप से, कल्चर के रूप से करेंगे, और जो विदेश भी जाके यह सेवा करना चाते हैं, सैटल होना चाते हैं, जैसे कि इन्होंने बताया कि इसमें काफी देशों का बाइस अभी देश हैं इसमें, तो यह सब एक तरीके से परिवार है, यहां एक पहला, आमिन ओगनाजेशन, ग्रूबल इंडियन ओगनाजेशन चैप्टर, अगर को मैं, बतुते हैं, यह होती हैं होना वेटी कि इन्ध कर एंग्र कि अगनाजेशन चैप्टरा और जैसे हैं, इन्ध here in our local countries where we are living for example i live in France my friends have been for France there is one person from UK a προ apert鐘 from Mauritius to its international global organization we can say everyone it is wonderful to be in my motherland in India especially in agra after meeting mr gurmy MAX I'm very happy to announce that he is the president of the क्या felt on Global Indian Organization International Thank You Global Indian Organization is a nonprofit, non-political and non religious organization we actually bang it and in the number of countries we currently have 23 countries in our organization with different chapters in different countries today we have UK we have Mauritius we have Europe we have South Africa participating and यहां आपने अगरा तोड़ आपको आपको आपके कंधों पर जिम्मेदारी आजाती है और यह एक ऐसी जिम्मेदारी है वैसे भी मुझे परम्पिता पर्मात्मा ने कई सारी सेवां से नवाजा है कई सारी सेवा करने का मौका हमेशा शोशली और एक तरीक ऐसे डिवाइन नॉलिज लेते वक्त यह पहले ही जान लिया था कि मानव सेवा तो करनी है क्योंकि मानव जीवन जो मिला है वो किसी उदेशे के लिए मिला है एक उदेश चिले के हम पैदा हुए हैं, मानव हो मानव को प्यारा एक दूजे का बने सहारा, लेकिन हम एक कोशिश करते रहेंगे, जो भारत के लिए कुछ नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन भारती हैं, दिल में एक भारत बसता है उनके, और वो विदेश रहते हैं, फिर भी दे कि उन्होंने हमें चुनाएं अपना साथ देने के लिए